इस वीडियो होनुकि ४ारन फिर से जीवी के पावर और इंफ्राट्राथक्चर लिमिटेट को डिसक्स करने जा रहे हैं कि पिछले बार जा मैंने इसके पर वीडियो बनाया था तो आप लोगों ने काफी से राप प्यार दिया एक पर से इसके उपर वीडियो बनाता हूं और आपको बताता हूं कि तेजी रूखने का नाम नहीं ले रहा है जीवी के पाउर में यह तेजी कितना सस्टेनेवल है कितना और ऊपर जा सकता है और नए और पुराने इंवेस्टर्स को इसमें क्या करना चाहिए सारी बातों को A to Z जनकारी इसमें गान लेंगे पिछली बर जब मैंने वीडियो बनाए था तो यहां पर आपको बताया था कि एक दिन का रिटर्न साड़े-चार परसंट का सपास नेगेटिव में है लेकिन अभी एक एक दिन में देखेंगे तो चार-चार-पास परसंट के तेजी एक एक दिन में यहां पर देखने को मिल काम के बारे में बताया था कंपनी की काम है काफी सिंपल काम है यह जो एएरपोर्ट में होते हैं इन इससे लिए in फृल्ठ रचीछ भी मुहिए करती इसलिए इसके नाम में पावर के सास्थ इंफ्राच्रक्चर का कम रिजुड़ा हुआ है बासख करता हुआ मिशाहा लेकिन इसके लिए और भी चीज़े को जानना जरूरी है जैसे टेक्निकल एनलेसिस क्याता है तो सारी चीज़ों कि इस वीडियो में डिसकस करेंगे और एक लंबी और ही मार्केट के बढ़कर तकरीवन यहां पर सब्सक्राइब करें जिसमें बताया है कि कंपनी जो काम करती है वो चांड देखना तो अभी हमने आपके साबने यहां पर एक सल के चांड पर आप देखेंगे तो इस कंपनी के लिए जो सबसे मेजर रिस्टेन्स था अभी तक वो था सिर्फ चार रुपए के आसप लेवल लेकिन 4 रुपे के लेवल को कम्पनी ने अभी बहुत तेजी से इसको ब्रेकर के ऊपर गया पांच रुपे का सबस तो अभी देखेंगगा अभी से श्टो का प्राइस तक रहा है अब सवाल है कि 8 रुपे से और ऊपर कहा तक जा सकता है तो इसके लिए हमें यहाँ कम्पनी का पांच सल का चांट उपन करना होगा पांच सल के चांट पर देखेंगे इसके लिए यहां पर एक मेजर रेजिस्टेंस ते जो कि तक्रिवें सब्सक्राइब आपको दिख रहा है अब सबसे इंप्राने के बाद क्या होगा यहां पर जैसे प्राइस आगा फिर जाते ही होता है प्रृष्ट बोकिंग होता है तो प्रास थोड़ा सा फिररेजस्ट्स मारने आएगा 8 रोपय के लेबल के आसपास और यहां इस्का बनाया हुआ Olá यहां लेबल का काम करेगा तो यहाँ पर सपोर्ट लेकर इस कमनी का सेप्टाइस फिर उपर उठेगा और फिर एक नया हाई आपको बनाते वह दिख सकता है तो अभी जो लोग पहले से बने हुए उनके लिए तो अभी अच्छे दिन है अभी इसमें बने रही अभी आप कुछ नहीं करना सा फिर थोड़ा सा इसमें इंट्री बना सकते हैं नए हाई के लिए अभी चलती हुए डेल गाड़े में कूदने का कोई मतलब नहीं है तो चांट के एनलेसिस करने से क्या पता चलता है वह मैंने आपको बताया और नए और पुराने इंवेस्टर्स को क्या करना है या भी म की मताते रहा हूं कौक Two देखे कि इस कम्पनी का फांडमेंटल दीमेंश बाइक निए क्योंकि अभी तक मैं आपको बता है और चांट के साफ कमपनी का सेयल्स काफी मजबूत हा才 में है और मजबूत है इसमें देखने आ उससी बढ़ने का सेagement में बढ़ता है उत्यौ्ट अच्छे कास्ते बढ़ते वोगे दिखा है इसी लिए मैं कहा हुआ हूँ कि अभी इस कम्पनी में बने रहने की आओ सत्ता है क्योंकि कम्पनी का अच्छे से ग्रोव करते दिख रही है तो उम्मीद करता हूं जीवी के बारे में जो बात में आपको बताई आपको पच्छे समझ पार होंगे मन में कोई अगली वीडियो में तब तक लिए धन्य बात शुक्रिया अगली वीडियो में तब तक लिए धन्य बात शुक्रिया